नमस्कार साथियों, CG JOB EDUCATION में आप सभी साथियों का बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि सहायक शिक्षक के मॉडल उत्तर जारी किया गया है cg vyapam के द्वारा, तो सहायक शिक्षक के मॉडल उत्तर जारी होने के पश्चात सात जो प्रश्न हैं जिस पर दावा आपत्ति लग सकता है, तो छः से सात प्रश्न मैं इस वीडियो के माध्यम से आप सभी को बताने जा रहा हूं, जिस पर आप दावा आपत्ति कर सकते हैं। चलिए तो फिर सीधे वीडियो पर आते हैं। जो साथी नए होंगे भाई हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। देखिए, बाल विकास के सबसे पहले जो प्रश्न है जिस पर दावा आपत्ति किया जा सकता है, जिसका उत्तर व्यापम द्वारा, देखिए ये प्रश्न है कौन सी अच्छे समायोजन की विशेषता नहीं है, तो इसका जो सही उत्तर व्यापम द्वारा इसमें आकांक्षा का स्तर अति उच्च होता है ये लिया है, जबकि इसमें व्यक्ति के मानसिक विचारों में कोई टकराव नहीं होता, उत्तर सी आना चाहिए। लेकिन व्यापम द्वारा उत्तर बी लिया गया है। मेरे ख्याल से लग रहा है मित्रों कि बी इसका सही उत्तर न होकर के सी इसका सही उत्तर होना चाहिए, जबकि व्यापम द्वारा बी लिया गया है। तो इस पर भी आप दावा आपत्ति बाल विकास के इस प्रश्न पर कर सकते हैं। अगले प्रश्न है, देख सकते हैं यहाँ पर प्रश्न क्रमांक चौंतीस जो कि हिंदी के है, अनधिकृत, अनधिगत में प्रत्यय है, ये जो प्रश्न है जिसका उत्तर व्यापम द्वारा बी लिया गया है। या तो इस देखो ये या तो अगर ये उपसर्ग होता तो अन उपसर्ग लगता। ये जो प्रश्न है या तो विलुप्त किया जा सकता है, विलोपित किया जा सकता है, या अगर ये उपसर्ग रहता तो इसका जो उत्तर है ए आता। ठीक है भाई, तो बिल्कुल आप इसको गौर करेंगे। तो ये प्रश्न जो है व्यापम द्वारा या तो विलोपित हो सकता है या इसका जो उत्तर है ए आएगा अगर ये उपसर्ग होगा तब। ठीक है, तो ये दो प्रश्न हो गया। तीसरा प्रश्न जिस पर आप दावा कर सकते हैं साथियों, ये है आपका महेश्वर्य शब्द का संधि विच्छेद है। इसका जो सही उत्तर व्यापम द्वारा सी को लिया गया है, जबकि इसका सही उत्तर बी आएगा। ठीक है, महाधन ऐश्वर्य, ऐश्वर्य बराबर महेश्वर्य होता है, बी इसका सही उत्तर आएगा। आप कहीं से भी सोर्स ले सकते हो, आप एस सी ई आर टी किसी भी नौवीं या दसवीं के पाठ्य पुस्तक में, आठवीं के भी पुस्तक में आपको मिल जाएगा एस सी ई आर टी के। तो ये भी प्रश्न है जिस पर आप दावा आपत्ति कर सकते हैं।
इसके अलावा आपके प्रश्न क्रमांक 37 है, देखिए इस पर भी आप दावा कर सकते हैं साथियों। निम्न वर्णों में से किन वर्णों का उच्चारण कंठ तालव्य से होता है? व्यापम द्वारा इसका जो उत्तर है च और इया लिया गया है, जबकि इसका सही उत्तर सी आएगा, ए ए। इस पर भी आप दावा आपत्ति कर सकते हैं। कोई भी अगर आपको ऑथेंटिक बुक मिलता है तो बिल्कुल आप दावा आपत्ति करें। एस सी ई आर टी के नौवीं, दसवीं, आठवीं, नौवीं, दसवीं के किसी भी पुस्तक में आपको ये चीजें मिल जाएंगी। उसके बाद में आता है प्रश्न 40, गंगा हिमालय से निकलती है, वाक्य में कारक है। देखिए यहाँ पर कारक की बात की जा रही है, जबकि व्यापम द्वारा जो उत्तर है करण लिया गया है, लेकिन इसका जो उत्तर जो है अपादान कारक आएगा साथियों। और अपादान कारक क्यों आएगा, इसमें देखो अपादान में अलग होने का भाव आता है और गंगा हिमालय से निकलती है, यहां पर अलग होने का भाव आ रहा है, इसलिए अपादान इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगले सवाल में आइए, सवाल नंबर 45 देखो, वह लड़का जो कल आया था पढ़ने में तेज है। इसका जो सही उत्तर, ठीक है, मेरे ख्याल से व्यापम द्वारा दूसरा लिया गया है, पुरुषवाचक या क्या है मेरे को याद नहीं आ रहा है, लेकिन इसका जो सही उत्तर आ जाएगा साथियों संबंधवाचक सर्वनाम। कहीं से भी आपको ये सोर्स मिल जाएगा संबंधवाचक, क्योंकि संबंधवाचक सर्वनाम में जो सो, ठीक है, इसकी उसकी जैसा तैसा, जैसे को तैसा है ना, वो एक दूसरे से संबंध रखता है, ठीक है, तो डी इसका सही उत्तर आएगा। इसको लेकर भी आप दावा आपत्ति लगा सकते हैं। तो इस तरह से इन तमाम जो प्रश्नों पर आप बिल्कुल दावा कर सकते हैं साथियों। इसमें मैं बात करूं तो देखो बाल विकास के आप एक प्रश्न पर दावा कर सकते हो। आपके शेष जो पांच प्रश्न हैं अर्थात हिंदी के, ठीक है भाई, हिंदी के पांच प्रश्नों को लेकर आप दावा आपत्ति कर सकते हो। कहने का तात्पर्य है कि इन छह प्रश्नों को लेकर आप दावा आपत्ति कर सकते हो। इसके अलावा भी गणित के प्रश्न आपको मिलेंगे, हम उसको सॉल्व कर रहे हैं। गणित के जैसे ही प्रश्न हमारा, अ, कंप्लीट होता है हम इस पर भी वीडियो बना देंगे ताकि आप सभी साथियों तक वो पहुंच सके। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अभी से सोर्स खोजना शुरू कर दीजिए। हम भी कोशिश कर रहे हैं, अगर हमें अच्छे सोर्स मिल जाते हैं, प्रमाणित सोर्स मिल जाते हैं, तो हम बिल्कुल हमारे टेलीग्राम चैनल के माध्यम से साझा करेंगे साथियों। इस वीडियो में इतना ही। जो साथी नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, चैनल के साथ जुड़े रहेंगे ताकि आपको इसी तरह की अपडेट्स मिलती रहे। जय हिंद।